पता नहीं क्या जादू है तुम्हारे प्यार में, किसी और के बारे में सोचने का मन ही नहीं करता। ये जूट है कि महबत किसी का दल तोड़ती है। लोग खुद ही तूट जाते हैं महबत करते करते। जी हाँ ऐसी ही खूबसूरत लव स्टोरी है हमारे दो लव बर्थ की। आज मैं पायल फिर लेके आई हूँ एक स्पेशल सेग्मेंट। जी हाँ स्पेशल सेग्मेंट में आज बात करेंगे टाइगर श्रॉफ और दीशा पतानी की। लव बर्थ की रोमांटिक जर्नी की, F.I.R. और अब वाइरल बिकनी फोटोस की। बॉलिवुड में MS धोनी अंटोल स्टोरी से डव्यू करने वाली दीशा पतानी अक्सर अपने लव लाइफ को लेकर चर्चा में रहती है। दीशा पतानी ने कभी भी अपनी लव स्टोरी वे अफेर किसी से छुपाया नहीं है। सभी जानते हैं कि वे टाइगर श्रॉफ को डेट कर रही है। तो ये भी जा रहा है कि लॉकडाउन में भी दीशा और टाइगर साथ में ही रह रहे थे। दोनों की कई फोटोज और वीडियो सामने आने के बाद से ऐसे गॉसिप किये जाने लगे। वैसे तो दीशा पतानी ने अपना जेब्यू MS धोनी की बायोपिक से किया था। लेक दूसरे को कई सालों से डेट कर रही है। तोनों रियल और रियल दोनों जिंदिगी में एक दूसरे के साथ नजर आते हैं। कहा जाता है कि दोनों पहली बार एक सौंग के सिलसले में मिले थे। सी सीरीज की एलबम बेफिकरे में दीशा पतानी और टाइगर को साइन किया इसकी शूटिंग के दौरान दोनों एक दूसरे के करीब आए और फिर चाहतों का सिलसला शुरू हो गया। ऐसे तमाम बॉसप्स है कि टाइगर श्रॉफ की फिल्म हीरो पंती के लिए दीशा पतानी ने और इशिन दिया था। लेकिन वह इसमें रिजेक्ट कर दी गई इस के चलते ये जोडी नहीं बन पाई। बागी दो में दोनों एक दूसरे के अपोजिट नजर आए। इस फिल्म में दोनों का किस सिन काफी चर्चा में रहा था। दोनों की केमिस्ट्री तो लोगों को पसंद आई ही और ये फिल्म भी हिट हुई। रिशा पटानी टाइग को डेट करने के आरोप लगे और इसके बाद दीशा ने पार्ट से ब्रेक अप कर लिया। वेल इसके बाद अब दुबारा चर्चा में आ गए हैं ये लव बर्ट जोडी। जी हां दीशा और उनके बॉइफिन टाइगर स्टॉप के खिलाफ मुंबई पुलिस ने गुरु बाद तो ये है कि मुंबई पुलिस के ट्वीट के ठीक बात दीशा पतानी ने इंस्टाग्राम पर बिकनी में अपनी एक फोटो शेयर की है। दीशा की ये तस्वीर सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है। और फैन भी इस पर जबरदस्त रिस्पॉन्स दे रही है। सोश हजार से अधिक कॉमेंस भी आ चुके है। दीशा ने जो फोटो शेयर की है वे मौलदीव्स की है। तस्वीर में दीशा डूपते सूरज के सामने बिकनी पहन कर समंदर में कातिलाना पोस देती नजर आ रही है। दीशा ने तस्वीर के साथ कैप्शिन में लिखा है थ्रो दुआर रात को दीशा पटानी और टाइगर श्रॉप मुंबई की सडकों पर कार में घूमते नजर आये थे। लोकडाउन के कारें पुलिस ने उनको रोका और जवाब मांगा की वो बेवच़ घूमने क्यों निकले है। इसके बाद गुरुवार को मुंबई पुलिस ने मुंबई में दौपेहर दो बजे के बाद लोगों के बिना जरूरी काम के घर से बाहर निकलने पर भी रोक है। जबकि दीशा और टाइगर देजर रास कार में घूमते हुए नजर आये थे। गुरुवार को ही F.I.R. दर्च करने के बाद मुंबई पुलिस ने एक अन्य में ट्वीट किया जिसमें बिना नाम लिए दीशा और टाइगर पर संज कसा गया। मुंबई पुलिस ने अपनी ट्वीट में लिखा वाइरस के खिलाव जारी यूद में बांदरा की सड़कों पर मलंग होते दो आक्टर्स को भारी पड़ा। उनके खिलाव बांदरा ठा से समझोता है। फिलहाल दोनों ने शादी वे फ्यूचर के फ्लान मीडिया में नहीं बताए है। लेकिन कहा जाता है कि दोनों फिलहाल अपने करियर पर ध्यान दे रहे है। ऐसे में वे शादी कुछ सालों बाद ही करेंगे। झाला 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 में भांदा ने और रहे है। झाल झाल